विंडो का खूबसूरती ग्रिलों से होता है और ग्रिलों का खूबसूरती जब तक उस पर पेंट नहीं किया जाता है तब तक देखने में पूरा बेकार लगता है। आइए इस वीडियो में हम जानकारी देते हैं ग्रिल में aluminium paint कैसे किया जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कलाकार राजीव रंजन और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल kalakaar jhakash।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। <laughs>
दोस्तों यही वो खिड़की है, ग्रिल है जिसमें हम आज aluminium paint करने वाले हैं। कुछ नया ग्रिल है और कुछ पुराना ग्रिल सब है। जैसा तर आप देख सकते हैं ये सब रूम के अंदर लगा हुआ है, ये खिड़कियां सब, और कुछ बाहर भी लगा हुआ है। और ये जो है ग्रिल, इस पे पहले से वाइट कलर है, अब इस पे एल्युमिनियम कलर करना है और पुराना वाला है। तो दोस्तों जैसा तर देख सकते हैं इस पे पेंट किया हुआ है। चलिए इस पर भी हम करेंगे और पुराना वाला नया वाला पे दोनों पे हम आज करके दिखाएंगे। तो दोस्तों जैसा तर आप देख सकते हैं अब हम खोलने वाले हैं डिब्बे। तो ये रहा aluminium paint का डिब्बा, एक लीटर है, Indigo कंपनी का गोल्ड सीरीज। आप देख सकते हैं aluminium paint Indigo कंपनी का बहुत ही बढ़िया और बहुत ही चमकदार पेंट है। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। आप देख सकते हैं ये इसका रेट जो है तीन सौ तिरसठ रुपया है एक लीटर का। ये बहुत ही बढ़िया aluminium paint है जो कि आप देख सकते हैं, रेट भी डेट भी बहुत ही अच्छा है। चलिए इसको अब खोल के और देखते हैं इसमें अंदर में क्या-क्या है। तो दोस्तों देख सकते हैं तो इसमें दो ढक्कन रहता है। सबसे ऊपर वाला ढक्कन आपको पहले खोलना पड़ेगा। देख सकते हैं इसके अंदर एक पेस्ट का डब्बा रहता है छोटा सा, देख सकते हैं ये रहा पेस्ट, और इसका लिक्विड अलग होता है। आप देख सकते हैं नीचे लिक्विड और डब्बा के अंदर ही पेस्ट रहता है। तो इस दोनों को मिला के उसके बाद करना पड़ता है। आप अगर हल्का करते हैं, पतला करते हैं तो उसमें कम पेस्ट लगता है, और ज़्यादा अगर मोटा करते हैं तो उसमें ज़्यादा पेस्ट लगता है। तो आपको किस हिसाब से करना है तो आप लगा सकते हैं। हमको थोड़ा मोटा ही करना है तो हम थोड़ा सा पेस्ट दिए और, और सॉरी दोस्तों थोड़ा सा लिक्विड दिए उसका तेल, और उसके बाद इसमें पेस्ट मिला के उसके बाद हम करते हैं। तो दोस्तों इसमें ध्यान रखें कि इसमें कोई अलग से तेल नहीं मिलाया जाता है, जैसे तारपीन तेल और कोई थिनर ये सब नहीं मिलाया जाता। इसी लिक्विड में जो है आप इस पेस्ट को मिला के आप कर सकते हैं। तो करने में आपको एक इंच ब्रश बहुत ही आसानी से हो जाता है, बहुत ही अच्छा से हो जाता है।
तो इस सब में चलिए करके दिखाते हैं। दोस्तों अभी फ़िलहाल ये वीडियो सब जो मैं लेट सेट बना रहा हूँ, क्योंकि मेरा तबीयत एक महीने से बहुत ही ख़राब है, इसलिए मैं कुछ दिक्कत सिक्कत वीडियो बना रहा हूँ आप लोग के कारण। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मेरी आवाज़ से आप लोग पहचान गए होंगे जो मेरा कुछ तबीयत अभी भी बहुत ख़राब है। तो आप लोग के कारण मैं अच्छे अच्छे वीडियो और भी लेके आता रहूँगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों इसी तरह वीडियो देखने के लिए फेसबुक पेज kalakaar jhakash भी जाइए और वहाँ पर भी देख सकते हैं। Instagram kalakaar jhakash 94 पर ज़रूर आप फॉलो कीजिएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं इसी तरह किया जाता है, कितना अब खूबसूरत लग रहा है देखने में। दोस्तों जिसमें पहले से पेंट किया हुआ है उसमें हम डायरेक्ट aluminium paint किए और जो नया वाला खिड़की था उसमें जो प्राइमर हम किए थे उस पर डायरेक्ट हम पेंट किए। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अब देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। लग रहा है जो चांदी से बना हुआ है ये ग्रिल, कितना खूबसूरत लग रहा है। पहले देखिए कितना बेकार लगता था, अब देखिए इसका हम फोटोज दिखाते हैं आपको। देखिए अब कितना सुंदर लग रहा है। तो बगल में दीवार अभी कलर नहीं हुआ है, बाद में हम कलर भी करेंगे। देखिए इस सब में देखिए कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत बन गया। दोस्तों इसी तरह का और भी वीडियो देखने के लिए काफ़ी अच्छा अच्छा हम Indigo paints का वीडियो बनाए हुए हैं इस चैनल पे। तो जाइए दोस्तों चैनल पे और चेक कीजिए और हर तरह का जानकारी लीजिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।